Hello everyone, key for learning science में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं वो है write any four measures to protect you from lightning. तो क्वेश्चन में कहा है चार मेजर्स बताइए जिनके द्वारा आप अपने आप को लाइटनिंग से यानी बिजली से बचा सकते हैं। तो आंसर है first, do not take bath in water bodies at the time of lightning. तो जब लाइटनिंग हो रही है, बिजली चमक रही हो, तब हमें किसी भी वाटर बॉडीज में जैसे नदी, तालाब, इन वाटर बॉडीज में उस वक्त नहाना नहीं चाहिए। सेकेंड है do not touch electric wires and metal objects at the time of lightning. तो सेकेंड में कहा है कि जब लाइटनिंग हो रही हो उस दौरान इलेक्ट्रिक वायर्स और मेटल से बनी हुई चीज़ जैसे पोल्स वगैरह, इन चीज़ों को हम ना छुएं, इन चीज़ों को नहीं छूना चाहिए। फिर थर्ड है स्टे इन होम। तो यहाँ कहा है कि घर में ही रुके रहें, जब लाइटनिंग हो रही है तो बाहर ना निकलें, घर में ही रुके रहें। फोर्थ है do not stay under tree. तो यहाँ कहा गया है कि ट्री के नीचे खड़े ना हो आप, क्योंकि ट्री पर लाइटनिंग होने यानी कि bijli girna की संभावना ज़्यादा होती है, इसीलिए जब लाइटनिंग हो रही हो तो हमें ट्रीज के नीचे खड़े नहीं होना चाहिए। ठीक, फिर है फिफ्थ, फिफ्थ है if you are in an open area like ground और फील्ड सिट डाउन देयर। यहाँ कहा गया है कि यदि आप ओपन एरिया में हैं जैसे कि ग्राउंड में या फील्ड में हैं तो वहाँ बैठ जाइए। ठीक है, तो जब हम ओपन एरियाज में हो तो वहाँ पर लाइटनिंग के दौरान हमें बैठ जाना चाहिए। फिर है six, if you are in the vehicle then close the windows of the vehicle and stay inside. तो यहाँ कहा गया है यदि आप किसी व्हीकल में है, कार, बस, किसी भी व्हीकल में है तो वहाँ उस व्हीकल के विंडोज़ को बंद कर दीजिए और उस व्हीकल में जब तक लाइटनिंग हो रही है तब तक बाहर ना निकले, उसी में ही बैठे रहें। ठीक है, तो ये थे हमारे मेजर्स कि हम किस तरह से लाइटनिंग से बच सकते हैं। होपफुली आपको ये समझ आया होगा। Thank you very much for watching.